तो आज मैं अपने स्किन पे फेशल करा रही हूँ और जो मैंने फेशल किट यूज किया है उसका नाम है Lotus Herbal White Glow Insta Glow Fairness Facial Kit आप online भी इसे purchase कर सकते हो ये देख सकते हो छोटे छोटे boxes में होते हैं इसमें चार boxes होते हैं जिसमें ये चार pouch मिलता है तो आप चार बार इसे apply कर सकते हो आप किसी भी four person पे apply कर सकते हो तो one box में चार pouch होते हैं और one person पे apply कर सकते हैं तो सबसे पहले start करते हैं cleansing milk से तो आप देख सकते हैं white glow skin whitening and brightening cleansing milk है तो इससे हम अपने face को पहले तो clean करेंगे सबसे first तो कम से कम five minute का तो massage देंगे हम cleansing milk से अच्छे से deep clean करेंगे skin को तो सबसे पहले cleansing करते समय neck से start करेंगे neck से start करते हुए हम उपर cure जाएंगे आप कोई भी facial kit से facial करते हो तो सबसे important matter करता है कि आपने steps कैसे use किये हैं तो अगर आपकी steps बिल्कुल proper हो तो आपका facial 100% result देगा तो आप देख सकते हैं neck से start किया फिर अपने chin पे criss cross किया फिर उसके बाद हम nose पे आ रहे हैं फिर अपने chick पे आ रहे हैं उसके बाद हम forehead पे जा रहे हैं तो I hope कि ये video आपको बहुत ही helpful होगा जो आप अच्छे से step जान पाओ कि आपको कौन कौन से step कब use करना है और काफी अच्छा वीडियो है ये आप प्लीज अन तक देखना कि आपको अच्छे से समझाए कि आपको कैसे step यूज़ करना है और किस तरीके से cream को apply करना है cleaning के बाद आप अपने face को अच्छे से wipe से पानी की help से अपने face को अच्छे से clean कर लिज़े आप towel भी use कर सकते हैं अब scrub apply करेंगे यहाँ पे oatmeal and yogurt skin whitening and brightening scrub है तो अब अपने पूरे पूरे जितना भी पाउच में है आपका वो पूरे को पहले अपने face पे अच्छे से apply कर लिज़े अपने eyes पे भी इसे apply कर लें क्यूंकि इसका जो भी benefit है वो आपके जो dark circle है उसको भी कम करने के लिए है बाकी आपको rub नहीं करना है eyes के पास बिल्कुल भी scrub को आप जब भी scrub करते हो तो ये ध्यान रखा करो कि आपने हमेशा अपने finger और tips का यूज़ करना है अपने palm का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है scrub करते टाइम बीच बीच में पानी का जरूर यूज़ करो बहुत सुखा नहीं रहना चाहिए इस scrub हमेशा गीला होना चाहिए lotus white glow का जो ये scrub है इसमें oat mills और yogurt होता है जो हमारे skin को बहुत ही अच्छे से exfoliate करता है साथ में हमारे जो भी impurities है वो black head है वाइट है इन सब को बहुत ही अच्छे से easily remove कर लेता है तो गीला wipe से अच्छे से skin को clean कर ले एक भी scrub के दाने नहीं होने चाहिए क्योंकि जब हम massage करेंगे तो वो बहुत ही smoothly होना चाहिए अगर आपके skin पे steam लेने की जवरत है बहुत जादा white head black head है तो आप पहले steam ले लो और उसके बाद pin की help से आपने white head और black head को निकालना है तो थोड़ा सा cotton लेना है और pin से बहुत lightly आप सारे white head और black head को निकाले यह बहुत ही easily निकल जाता है क्योंकि आपने जब scrub किया होता है तो skin बहुत soft हो जाता है आपके जितने भी white head होते हैं और black head होते हैं वो बहुत smooth और soft हो जाता है जो easily pin की help से निकल जाते हैं अब यूज़ करेंगे lotus herbal skin whitening and brightening massage cream तो सबसे पहले हम पूरे face पे pouch से निकाल कर अपने face पे apply कर लेंगे अपने पूरे skin पे apply कर लेंगे neck पे apply कर लेंगे और फिर neck से start करेंगे massage देना आप देख सकते हैं आप step by step follow कीजिए बहुत ही easy हो जाएगा आपके लिए और आपको 100% result मिलेगा अगर आप अच्छे से step को follow करते हैं तो तो आप देख सकते हैं downward से upward तक massage किया जा रहा है one by one step के दौरान करा जा रहा है पहले हमने neck पे किया फिर chin पे किया फिर चिक पे कर रहे हैं फिर nose पे कर रहे हैं फिर forehead पे जा रहे हैं तो देख सकते हैं कि हम scissor massage अब यूज़ कर रहे हैं यह scissor step है पूरे face को cover करना है neck से लेकर आपके पूरे forehead तक cover होना चाहिए और बहुत ही अच्छे से gentle बिल्कुल smooth massage होना चाहिए lotus herbal skin whitening and brightening massage cream हमारे skin में deep clean करता है हमारे skin को whiten बनाता है और lighten करता है skin के color को यह skin को refresh करता है साथ में energetic बनाता है और deep moisturizing करता है आपके skin को यह आपके skin को stimulate करता है और बहुत ही अच्छे तरीके से polishing होती है आपके skin पे और जो भी pores हैं वो उन्हें बहुत ही अच्छे से cover कर लेता है और आपके skin को tighten करता है यह आपके skin texture को refine करता है साथ में आपके skin को luminous और बहुत ही soft बना देता है 15 minute तक इस cream को हमें अच्छे से massage करना है और अपने skin पे अच्छे से सुखा देना है कि यह बहुत ही अच्छे से dry हो जाए और आपका skin इसे observe कर ले अगर आपका skin dark है और आप चाहते हो और facial जरूर कराना चाहिए अगर आपका 25 साल से उम्रिद उपर हो तो अगर आपका नीचे है तो आप इसका clean up भी ले सकते हैं अब pressure point पे काम करना है तो आप देख सकते हो किस तरीके से pressure दिया जा रहा है और कहां कहां pressure दिया जा रहा है आपको ये बहुत ही ध्यान से देखना चाहिए कि किस पार्ट पे आपको कहां पे pressure देना पड़ता है pressure point से बहुत सारे फायदे होते हैं जैसे कि जब आपका skin बहुत ही जादा dull हो तो ये glow लाता है आपके skin पे आपके wrinkles fine line है तो वो उसे कम करता है और cover करता है साथ में आपको 100% relaxment feel होगा जब आप pressure point के साथ काम करोगे तो तो आप एक-एक step अच्छे से follow कीजिए जिसकी वज़ा से आपके भी बहुत ही अच्छे से facial हो और बहुत ही अच्छा result मिले आपको तो beauty से related आपकी कोई भी query हो तो आप मुझसे instagram पे आप मुझे message कर सकते हैं साथ में आप comment box पे भी कोई भी query डाल सकते हो और अगर आप मेरे beauty classes join करना चाहते हैं तो आप मेरे channel को subscribe कीजिए और सारे beauty classes आप freely देख सकते हो मेरी requirement ही vitamin E capsule यूज़ करना तो मैं यहाँ पे vitamin E capsule यूज़ करा रही हूँ vitamin E capsule बहुत ही अच्छा result देता है आपके skin पे glow तो आता ही है साथ में आपके skin को deep moisturize भी करता है यह वैसे भी यूज़ करना चाहिए सोने से पहले आप vitamin E capsule यूज़ कर सकते हो जब skin पूरी तरीके से cream को observe कर ले उसके बाद आप अपने skin को wipe out कर लीजे तो उसके बाद last process है mask का जहाँ पे मैंने yogurt skin whitening and brightening mask यूज़ कर रही हूँ lotus का तो इसे brush की help से या फिर अपने fingertips की help से पूरे face पे आपने इसे लगा लेना है ये mask योगर्ट और beer berry extract से बना हुआ है योगर्ट में lectic acid properties पाई जाती है जो skin को lighten करने में बहुत ही helpful होती है beer berry में antiseptic properties पाई जाती है जिनकी वज़ा से हमारे skin के bacteria को ये remove करता है साथ में skin को fairer करता है और skin पे काफी glow आ जाता है जब mask 80% dry हो जाए तो आपने पहले wipe रखकर dab dab करना है उसके बाद ही उसे अच्छे से revive out करना है मेरे skin पे बहुत ही अच्छा glow आया है काफी effective facial हुआ है ये और आपको कैसा लगा ये जरूर बताना और वीडियो अच्छी लगी तो like और share जरूर करना